पे ब्लॉक चल रहा है, उस टाइप से एक क्वेश्चन बन के आया। लगाना आपको एनर्जी कंजर्वेशन और सर्कुलर मोशन की सेंट्रीपिटल फोर्स की कंडीशन ही होती है। अगला क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन बढ़िया क्वेश्चन है, rotational motion का क्वेश्चन है। और rotational motion से कई लोगों को डर लगता है। rotational motion तो बड़े बड़े लोगों को डर लगता है, iit वालों को डर लगता है, jee वालों को डर लगता है, तो neet वालों को, बायो वालों को तो डर लगेगा लगेगा। <laughs> हमेशा अपने आप को बायो वालों मत बुला करो, neet वाले बुलाया करो, मेडिकल वाले बुलाया करो। आप लोगों की बायो का मतलब ये थोड़ा ना कि मैथ्स वीक है, आप लोगों की मैथ्स स्ट्रांग है। आपने बायो किसी के डर से थोड़ा ना ली, आपने डॉक्टर बनने के लिए। जब आप डर से कोई चीज लोगे, कोई चीज छोड़ने के चक्कर में कोई चीज लोगे, तो आप कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकते। इसलिए आपको कोशिश करते रहनी चाहिए आगे बढ़ने की। कोशिश करोगे तो हो सकता है हार हो जाए, कोई बात नहीं, लेकिन ट्राई करने में क्या हर्ज है, ट्राई तो करना ही चाहिए। तो क्वेश्चन है ये हमारा 10th question है। A solid cylinder of mass m and radius r, a solid cylinder mass m radius r is rolling with angular speed omega, is rolling with angular speed omega on a horizontal plane. ये सॉलिड सिलेंडर रोल कर रहा है। रोलिंग का मतलब ट्रांसलेशन प्लस रोटेशन, ऐसे ऐसे आगे बढ़ता रहा है रोल करते हुए, ट्रांसलेशन प्लस रोटेशन, व्हील की तरह। Magnitude of its angular momentum about origin, origin ये, इसके अबाउट इसका angular momentum चाहिए। बढ़िया क्वेश्चन है, इसलिए मैंने रखा है। और मुझे जहां तक लग रहा है इस बार neet 2020, 26 जुलाई 2020 में neet में रोटेशन मोशन से रोलिंग और रोलिंग में भी angular momentum का क्वेश्चन आएगा। ये क्वेश्चन आए चाहे कुछ आए, हो सकता है इसी क्वेश्चन में कुछ वैल्यू बदल के आए, बट रोलिंग और रोलिंग में भी angular momentum, this is my prediction, जरूर आएगा। समझ लेते हैं इसको अच्छे से। angular momentum किसके अबाउट चाहिए? ओरिजिन के अबाउट। क्या होता है angular momentum? जब कोई बॉडी रोटेट करती है तो उसके मोशन का जो मोमेंटम का, मोशन का जो रोटेशन वाला एस्पेक्ट है, इसका मतलब है जो मोमेंटम का टर्निंग इफेक्ट है। कैसे निकालते हैं turning effect of momentum, moment of momentum, angular momentum कैसे निकालते हैं? तो angular momentum translation motion में MVR, rotation motion में आई ओमेगा। एक फॉर्मूला होता है वेक्टर फॉर्म में, angular momentum L vector is equal to R cross P vector. Angular momentum L vector is equal to R cross P, but ये पार्टिकल के लिए होता है। अच्छा, यहां पे बॉडी क्या कर रही है? तो यहां पे बॉडी रोल कर रही है, ट्रांसलेशन भी हो रहा है, रोटेशन भी हो रहा है। तो यहां पे क्या करेंगे? तो एक चीज जान लो, जब भी कोई बॉडी कंबाइंड मोशन करती है, रोलिंग करती है, तो रोलिंग करने वाले ऑब्जेक्ट को मोशन को समझने के लिए रोलिंग करने वाले ऑब्जेक्ट के मोशन को समझने के लिए उसके मोशन को हमेशा दो कंपोनेंट्स में ब्रेक किया जाता है, एक ट्रांसलेशनल वाला पार्ट अलग, एक रोटेशन वाला पार्ट अलग। जैसे अगर एक व्हील ऐसे, ये सिलेंडर दिख रहा है सबको, ऐसे दिख रहा है, ये ऐसे रोल करते हुए चला जा रहा है, तो ट्रांसलेशन अलग, रोटेशन अलग करके दोनों को सुपर इंपोज कर दो। तो rolling translation motion of the centre of mass plus rotation motion about centre of mass में ब्रेक की जाती है। अब मैं ये रोलिंग क्यों पढ़ाने लगा, मुझे तो angular momentum बताना था, आ रहा हूं उस पर भी आ रहा हूं। मैं इसलिए ऐसा कर रहा हूं क्योंकि मुझे इसके angular momentum को निकालने के लिए इसके ट्रांसलेशन वाले angular momentum को अलग और रोटेशन वाले angular momentum को अलग निकालना पड़ेगा, दोनों को जोड़ना पड़ेगा, तब जाके हमारे पास आएगा बॉडी का, ऑब्जेक्ट का कंप्लीट angular momentum. कैसे निकालें? ट्रांसलेशन का अलग, रोटेशन का अलग करते हैं। ये थी हमारी बॉडी, एम मास ओमेगा से घूम रही थी, ठीक। मैंने बताया इसका angular momentum चाहिए ओरिजिन के अबाउट, ये रहा ओरिजिन। यार इसकी रेडियस ले लेते हैं, ये रेडियस है, रेडियस ही इस तरीके से इसकी हाइट हो जाएगी। ट्रांसलेशन का angular momentum, रोटेशन का angular momentum क्या है भाई, मैं बोल तो रहा हूं लेकिन क्या, ट्रांसलेशन का angular momentum r cross p mvr, momentum into perpendicular distance, mv into r उससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो ऐसे समझ लो कि बॉडी का सारा मास यहां पे रखा है, सेंटर ऑफ मास पे m, और ये centre of mass v velocity से चला जा रहा है, m यहां पे रखा है, सेंटर ऑफ मास v velocity चला रहा है, तो इससे वेक्टर की डिस्टेंस जरूर ओरिजिन से ही है, बट इसके देखो इस डिस्टेंस के दो कंपोनेंट हैं, एक मोमेंटम के पैरेलल वाला, एक मोमेंटम के परपेंडिकुलर वाला। क्या बोला मैंने, angular momentum क्या होता है? मोमेंटम इंटू सिंपली डिस्टेंस बोला ना, मोमेंटम इंटू पैरेलल डिस्टेंस बोला ना, मोमेंटम इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस बोला, हाँ <laughs> यही तो बोला था, मोमेंटम इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो मोमेंटम अगर हॉरिजॉन्टल है तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस वर्टिकल होगी, जो कि यहाँ पे आर है। तो ट्रांसलेशन का angular momentum होगा mvr, और किधर होगा, momentum into perpendicular distance r cross p, इधर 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 क्या है, clockwise, clockwise angular momentum. Momentum, angular momentum एक वेक्टर है, मोमेंटम भी वेक्टर है। टर्न करने की टेंडेंसी, टर्निंग इफेक्ट देख रहे हैं, मोमेंटम का टर्निंग इफेक्ट जो कि क्लॉक है, mvr। अब आते हैं रोटेशन का। रोटेशन रोटेट भी कर रहा है, translation of the centre of mass, rotation about centre of mass. About centre of mass मतलब सेंटर ऑफ मास को हिंज कर दो, फिक्स कर दो। सेंटर ऑफ मास के अबाउट घूमता मान लो, ऐसे ऐसे घूम रहा है, क्लॉक ही घूम रहा है of course, centre of mass के अबाउट क्लॉक घूम रहा है, तो ये भी angular momentum जुड़ेगा, क्लॉक ही जुड़ेगा। और कैसा होगा, तो सेंटर ऑफ मास के अबाउट ऐसे क्लॉक घूम रहा है, रोटेशन हो रहा है, प्योर रोटेशन। प्योर रोटेशन में angular momentum I omega.
प्योर रोटेशन में angular momentum I omega, I क्या? मोमेंट ऑफ इनर्शिया, किसका? सॉलिड सिलेंडर, हॉलो सिलेंडर का mr square, solid cylinder का mr square by 2, solid cylinder का mr square by 2। तो ये रहा I mr square by 2 multiplied by omega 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 omega. अब यहां पे एक ट्रिक करते हैं भैया, रोलिंग करने वाले ऑब्जेक्ट में v is equal to R omega होता है, तो ओमेगा को लिख लेते हैं v by R, omega को लिख लेते हैं v by R, R sorry ये वाला r इस r से कट गया, तो mvr plus mvr by 2, तो ये बन गया 3/2 mvr, 3/2 mvr। जहां पे we are omega है, तो अगर we are omega रख दोगे तो are square omega बन जाएगा, 3/2 mr square omega, 3/2 यानी कि 1.5, 1.5 mr square omega is the correct answer. Angular momentum इस रोलिंग करने वाली बॉडी का हमने ट्रांसलेशन का mvr अलग, रोटेशन का आई ओमेगा अलग निकाल के दोनों का वेक्टर सम कर दिया, तो नेट angular momentum निकल आया। तो I hope समझ गए होंगे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है neet 2020 के लिए। Angular momentum, rolling motion, समझ में आया? ट्रांसलेशन का अलग, रोटेशन का अलग, वेक्टर करना जोड़ गए, जोड़ के करना समझ गए। यहां तक किसी को दिक्कत कमेंट बॉक्स में। वायरस 22, कोई डाउट यहां तक किसी को? हाय हाय एवरीवन, अभी तक किसी को कोई डाउट angular momentum में नहीं? आगे बढ़े, चलो आगे।